हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का हमारे चैनल Best notes tutorial पर। मैं मनवर सिंह लाया हूँ 20 महत्वपूर्ण MCQs जो काफ़ी एग्जाम में पूछे जाते हैं। आज का जो टॉपिक है वो उत्तराखंड का संक्षिप्त अवलोकन पर है, तो चलिए शुरू करते हैं। आपका पहला प्रश्न है, उत्तराखंड का राजकीय पुष्प क्या है? ऑप्शन ए बुरांस, ऑप्शन बी ब्रह्म कमल, ऑप्शन सी कमल, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी ब्रह्म कमल। मध्य हिमालयी क्षेत्र में 4800 से 6000 मीटर तक की ऊंचाई पर पाया जाने वाला पुष्प ब्रह्म कमल उत्तराखंड का राजकीय पुष्प है। यह एस्टेरेसी कुल का पौधा है। इसका वैज्ञानिक नाम सोसूरिया ओबोवेलेटा है। उत्तराखंड राज्य में इसकी 24 प्रजातियां पाई जाती हैं। स्थानीय भाषा में इसे कौल पद्म कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से उत्तराखंड का राजकीय पशु क्या है? ऑप्शन ए बाघ, ऑप्शन बी चीता, ऑप्शन सी कस्तूरी मृग, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी कस्तूरी मृग। कहा जाता है कि कस्तूरी मृग उत्तराखंड के अलावा कश्मीर, हिमाचल प्रदेश तथा सिक्किम आदि राज्यों में पाए जाते हैं। इस मृग का वैज्ञानिक नाम मास्कस काइसोगोस्टर है। इसे हिमालयन मस्क डियर के नाम से भी जाना जाता है। इस मृग का रंग भूरा होता है जिस पर काले पीले धब्बे पाए जाते हैं। तो अगला क्वेश्चन है, राज्य का राष्ट्रीय पक्षी क्या है? ऑप्शन ए मोर, ऑप्शन बी कबूतर, ऑप्शन सी मोनाल, ऑप्शन डी तोता। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी मोनाल। हिमालय के मयूर के नाम से प्रसिद्ध मोनाल को राज्य पक्षी के रूप में माना जाता है। यह पक्षी लगभग संपूर्ण हिमालयी क्षेत्र में 2500 से 5000 मीटर की ऊंचाई वाले घने जंगलों में पाई जाती है। मोनाल तथा डफिया एक ही प्रजाति के पक्षी हैं, लेकिन मोनाल मादा पक्षी है और डफिया नर पक्षी। मांस और खाल के लिए मोनाल का शिकार अधिक होता है, जिससे इनकी संख्या दिनों दिन घटती जा रही है। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की राजधानी कहाँ है? Option A Dehradun, option B New Delhi, option C Delhi, option D इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए देहरादून। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस सन में राज्य का नाम उत्तरांचल से उत्तराखंड पड़ा? Option A 2005, option B 2000, option C 2008, option D 2007। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी 2007।
9 नवंबर 2000 को उत्तराखंड को उत्तरांचल के रूप में गठित होने से पहले कई वर्षों तक संघर्ष चलता था। बाद में 1 जनवरी 2007 को इसका नाम बदलकर उत्तराखंड कर दिया गया। तो 2007 आपका सही आंसर होगा। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य भारतीय गणतंत्र का कौन सा राज्य है? ऑप्शन ए ग्यारहवां, ऑप्शन बी बारहवां, ऑप्शन सी सत्ताईसवां, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सत्ताईसवां। अगला क्वेश्चन है, उत्तरांचल राज्य विधेयक लोक राज्यसभा में पारित कब हुआ? ऑप्शन ए 10 अगस्त 2000 को, ऑप्शन बी 1 अगस्त 2000 को, ऑप्शन सी 9 नवंबर 2000 को, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 10 अगस्त 2000 को। केंद्र सरकार ने 27 जुलाई 2000 को उत्तर प्रदेश पुनर्गठन विधेयक 2000 को लोकसभा में प्रस्तुत किया, जो 1 अगस्त 2000 को लोकसभा में तथा 10 अगस्त 2000 को राज्यसभा में पारित हो गया। तो अगला क्वेश्चन है, उत्तरांचल राज्य विधेयक लोकसभा में पारित कब हुआ? ऑप्शन ए 10 अगस्त 2000 को, ऑप्शन बी 1 अगस्त 2000 को, ऑप्शन सी 17 नवंबर 2000 को, ऑप्शन डी 5 नवंबर 2001 को। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1 अगस्त 2000 को। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से ब्रह्म कमल को महाभारत में क्या कहा गया है? ऑप्शन ए कौल पद्म, ऑप्शन बी सौसूर्य ओबोवेलेटा, ऑप्शन सी सुगंधित पुष्प, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी सुगंधित पुष्प, जिसको हम सौगंधित पुष्प भी कहा कहते हैं। तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। कस्तूरी मृग उत्तराखंड के अलावा और कहां-कहां पाया जाता है? Option A Kashmir, option B Himachal Pradesh, option C Sikkim, option D उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। यह सिक्किम में भी पाया जाता है, हिमाचल प्रदेश में भी, कश्मीर में भी और उत्तराखंड में भी। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी कहाँ है? Option A Gairsain, option B Peetsain, option C Dehradun, option D New Delhi. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए गैरसैंण।
उत्तराखंड राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी है गैरसैंण। चार मार्च 2020 चार मार्च 2020 को उत्तराखंड के पूर्व मुख्यमंत्री श्री त्रिवेंद्र सिंह रावत ने विधानसभा में बजट सत्र के दौरान घोषणा की कि गैरसैंण के नज़दीक स्थित भराड़ीसैंण राज्य की ग्रीष्मकालीन राजधानी होगी। अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है, विधानसभा का अपना वेबसाइट शुरू कब हुआ? ऑप्शन ए चौदह मार्च 2002 से, ऑप्शन बी चार मई 2001 से, ऑप्शन सी नौ नवंबर 2003 से, ऑप्शन डी छः मई 2001 से। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी चार मई 2001 से। अगला क्वेश्चन है, राज्य गठन से पूर्व उत्तरांचल में कुल विधानसभा सीटें कितनी थी? ऑप्शन ए बाईस, ऑप्शन बी चौबीस, ऑप्शन सी सत्रह, ऑप्शन डी बीस। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए बाईस। अगला क्वेश्चन है, 9 जनवरी 2017 को मतदाताओं की कुल जनसंख्या कितनी थी? ऑप्शन ए उनहत्तर लाख बयासी हज़ार आठ सौ छियासी, ऑप्शन बी पचहत्तर लाख बयानवे हज़ार नौ सौ छियानवे, ऑप्शन सी छियासी लाख बयानवे हज़ार नौ सौ छः, ऑप्शन डी अट्ठानवे लाख छिहत्तर हज़ार पाँच सौ छत्तीस। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी पचहत्तर लाख बयानवे हज़ार नौ सौ छियानवे। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में राज्यसभा सीटों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए छः, ऑप्शन बी आठ, ऑप्शन सी पाँच, ऑप्शन डी तीन। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन डी तीन। अगला क्वेश्चन है, उच्च न्यायालय की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन ए पाँच जनवरी 2001, ऑप्शन बी आठ नवंबर 2000 को, ऑप्शन सी नौ नवंबर 2000 को, ऑप्शन डी दस दिसंबर 2000 को। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन सी नौ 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 नवंबर 2000 को। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड राज्य में सर्वाधिक तहसील वाला जिला कौन सा है? Option A Pithoragarh, Option B Rudraprayag, option C Haridwar, option D उपरोक्त सभी। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए पिथौरागढ़। यहाँ तेरह तहसीलें हैं, ब्लॉक। अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड में जिलों की संख्या कितनी है? ऑप्शन ए अट्ठारह, ऑप्शन बी सत्रह, ऑप्शन सी तेरह, ऑप्शन डी चौदह। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगला क्वेश्चन है, राज्य बाल अधिकार संरक्षण आयोग का प्रथम गठन कब किया गया था? ऑप्शन ए दस मई 2011 को, ऑप्शन बी दस मई 2003 को, ऑप्शन सी 18 मार्च 2009 को, ऑप्शन डी एक फरवरी 2010 को। तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन ए दस मई 2011 को। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से सबसे ज़्यादा पुलिस थाने किस जिले में हैं? Option A Rudraprayag, option B Dehradun, option C Haridwar, option D Pauri. तो आपका सही आंसर होगा ऑप्शन बी देहरादून। तो दोस्तों हमसे जुड़े रहने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले टॉपिक पे, इसी का पार्ट टू लाऊंगा मैं अगले टॉपिक पर। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय।